नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे RPSC 2nd Grade के लिए मनोविज्ञान के 40 महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपको याद होने ही चाहिए, क्योंकि एग्जाम के अंदर इनके आने की चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो आप इनको रट लीजिए। और इसके साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सेकंड ग्रेड से संबंधित हम वीडियो डालते रहते हैं। और इसके साथ ही आप हमें Unacademy पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सेकंड ग्रेड से संबंधित संपूर्ण तैयारी कराई जाएगी। तो ये आपको करना क्या है, प्ले स्टोर के अंदर से डाउनलोड करना है Unacademy लर्निंग ऐप, और उसके बाद हमारे जो नाम है P A W A N P A R W K, इसको सर्च कर देना है और वहाँ पर जाकर आपको फॉलो करना है। वहाँ पर बहुत सारे कोर्स डाल दिए गए हैं, आप देख लीजिए। क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के जनक माने जाते हैं। तो आंसर आएगा आपका विलियम जेम्स जो है वो मनोविज्ञान के जनक माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान को व्यवहार का निश्चित विज्ञान किसने माना? तो मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना है वॉटसन ने। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान अध्ययन है। तो व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन है मनोविज्ञान। अगला क्वेश्चन है, साइकोलॉजी शब्द जिन सो, जो शब्दों से मिलकर बना है वह है। तो साइकोलॉजी शब्द बना है साइकी प्लस लोगोस। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा को सर्वांगीण विकास का साधन माना है। तो महात्मा गांधी ने शिक्षा को सर्वांगीण विकास का साधन माना है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान को मस्तिष्क का विज्ञान मानने वाले विद्वान कौन थे? तो मनोविज्ञान को मस्तिष्क का विज्ञान माना था पोम्पोनोजी ने। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान किसने माना? तो वुंट, वाइवस और जेम्स, जेम्स ने मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना। अगला क्वेश्चन है, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक कौन थे? तो प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक थे विलियम वुंट। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में मनोविज्ञान को माना जाता है। तो मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना जाता है वर्तमान में। अगला क्वेश्चन है, मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक कौन थे? तो मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक थे सिगमंड फ्रायड। अगला क्वेश्चन है, मा-, मानसिक परीक्षण की विधि विकसित करने वाले विद्वान कौन थे? तो यहाँ पे आप क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए, मानसिक परीक्षण की विधि विकसित करने वाले विद्वान कौन थे? तो ये थे बिने, पूरा नाम है इनका एल्फ्रेड बिने। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में योगदान नहीं है। तो शिक्षा के जो सैद्धांतिक पक्ष पर बल देना मनोविज्ञान का योगदान नहीं है।
अगला क्वेश्चन है, आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की मनोवैज्ञानिक खोज से है, यह परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा किसकी है? मन की। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के अंग्रेजी पर्याय साइकोलॉजी शब्द की व्युत्पत्ति हुई है। तो जो साइकोलॉजी शब्द है उसकी व्युत्पत्ति ग्रीक भाषा से हुई है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान की विशेष सामग्री संबंधित है। तो जो शिक्षा मनोविज्ञान की विशेष सामग्री है वो सीखने से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान को विशुद्ध विज्ञान माना। तो जो जेम्स ड्रेवर थे उन्होंने मनोविज्ञान को विशुद्ध विज्ञान माना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान मन का वैज्ञानिक अध्ययन है, यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका है? वेलेंटाइन ने कहा था कि जो मनोविज्ञान है वो मन का वैज्ञानिक अध्ययन है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान है तो मनोविज्ञान क्या है? विधायक विज्ञान। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के अंतर्गत किया जाता है तो मानव, जीव जंतु तथा संसार के अन्य सभी प्राणियों का अध्ययन। तो मनोविज्ञान केवल मानवों तक सीमित नहीं है, बल्कि इसके अंदर जीव जंतुओं, संसार के जो अन्य सभी प्राणी हैं उनका अध्ययन किया जाता है मनोविज्ञान के अंदर। अगला क्वेश्चन है, व्यवहारवाद का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो व्यवहार का जन्मदाता माना जाता है वॉटसन को। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा में मनोविज्ञान आंदोलन का सूत्रपात किसने किया? तो आंसर आएगा आपका रूसो ने। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शिक्षा में मनोविज्ञान आंदोलन का सूत्रपात किसने किया? तो आंसर आपका रूसो आएगा। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है, यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका है? स्किनर का कथन है कि शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है। अगला क्वेश्चन है, कोल्सनिक शिक्षा मनोविज्ञान का आरंभ किससे मानते हैं? तो कोल्सनिक जो है वो शिक्षा का आरंभ प्लेटो से मानते हैं ये। अगला क्वेश्चन है, मूल प्रवृत्तियां संपूर्ण मानव व्यवहार की चालक हैं, किसने कहा? तो मैकडूगल ने ऐसा कहा था कि जो मूल प्रवृत्तियां होती है वो संपूर्ण मानव व्यवहार की चालक होती है, यानी जो मूल प्रवृत्तियां हैं वही मानव को व्यवहार करने पर विवश करती है।
अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान ने स्पष्ट व निश्चित स्वरूप कब धारण किया? तो यहाँ पे अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थार्नडाइक, जुड, स्टेनले, होल, टर्मन आदि के प्रयासों से शिक्षा मनोविज्ञान ने 1920 ईस्वी में स्पष्ट व निश्चित स्वरूप धारण किया। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में योगदान, तो बाल केंद्रित मूल्यांकन और पाठ्यक्रम। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र में अध्ययन किया जाता है। तो जो शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र है उसके अंदर मूल प्रवृत्तियों, अनुशासन और अधिगम का अध्ययन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण का मुख्य केंद्र होता है। तो जो शिक्षण है उसका मुख्य केंद्र कौन होता है? बालक को मुख्य केंद्र माना गया है शिक्षण के अंदर। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान शिक्षक को अनेक धारणाएँ और सिद्धांत प्रदान करके उसकी उन्नति में योग देता है, यह किसने कहा? तो यह कहा था कुप्पुस्वामी ने। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति है। तो जो शिक्षा मनोविज्ञान है उसकी प्रकृति है वैज्ञानिक। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा में बालक का संबंध किससे होता है? तो बालक का संबंध होता है शिक्षक से, विषय वस्तु से और समाज से। तो इन तीनों से शिक्षा के अंदर बालक का संबंध होता है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान का उपयोग किसके लिए करता है? तो स्वयं, बालक और अनुशासन। जो शिक्षक है वो मनोविज्ञान का उपयोग एक तो स्वयं के लिए करता है, बालक के लिए करता है और अनुशासन के लिए करता है। अगला क्वेश्चन है, मूल्यांकन किसके लिए आवश्यक है? तो छात्र और शिक्षक दोनों के लिए ही मूल्यांकन आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन अध्यापक को इसलिए करना चाहिए ताकि इससे वह अपने शिक्षण को प्रभावी बना सके। अगला क्वेश्चन, शिक्षा मनोविज्ञान आवश्यक है। शिक्षक, छात्र और अभिभावक इन तीनों के लिए शिक्षा मनोविज्ञान बहुत ही आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, अध्यापक वही सफल है जो बालकों की रुचि को जानता है, यानी वही अध्यापक को सफल माना जाता है जो बच्चों की किस चीज़ में रुचि है ये जान पाते हैं। अगला क्वेश्चन है, कक्षा से पलायन करने वाले बालकों के प्रति आपका व्यवहार, तो व्यवहार होगा निदानात्मक। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के जन्म से वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभव का वर्णन व व्याख्या करती है, कथन किसका है? तो करो व करो का ये कथन है।
अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान एक शिक्षक के लिए मूल्यवान है, उसका सबसे महत्वपूर्ण कार्य तो उससे विद्यार्थी के बारे में ज्ञान मिलता है। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह कथन है तो यह कथन है स्किनर का। तो दोस्तों, अगर आप सेकंड ग्रेड के लिए और भी वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके बताएँ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि सेकंड ग्रेड की जो वीडियो है वो आती रहेगी हमारे चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन ज़रूर कर दीजिए। धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और साथ में ही अपने सभी दोस्त जो तैयारी कर रहे हैं सेकंड ग्रेड की, उनको ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी लाभ मिल सके। और सेकंड ग्रेड की जो क्लास है वो हम निरंतर जल्द ही शुरू करने वाले हैं। धन्यवाद।